तो ये जो घर दिख रहा है संजय हाउस और संजय प्लाजा, ये घर जो है मशहूर अभिनेता 1970-80 दशक के Sanjay Khan का, जो कि काफ़ी आलीशान सा बिल्डिंग आपको यहाँ से दिख रहा होगा और बहुत ही खूबसूरत है। इसमें अपने पूरे फैमिली के साथ रहते हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि सब खैरियत से होंगे। तो फिलहाल फिर से मैं पहुंच चुका हूं मुंबई के जुहू में। जैसे कि आपको ये दिख रहा है पूरा जुहू का इलाका और बहुत ही पॉश इलाका जुहू का माना जाता है। तो आज हम एक ऐसे पुराने एक्टर का house tour कराने वाले हैं, जैसे कि आप टाइटल और थंबनेल में देख चुके होंगे कि Sanjay Khan का house tour कराने वाले, जो कि फिरोज़ खान के भाई है और Sanjay Khan जिसकी शादी हुई थी जीनत अमान के साथ। तो Sanjay Khan कौन थे और उसके बारे में पूरा बायोग्राफी इसमें बात करने की कोशिश करेंगे और उसका house tour भी कराएंगे कि Sanjay Khan कहाँ पर मुंबई में उनका घर का प्रॉपर है और कैसा घर देखने में लगता है और उसका प्राइस वगैरह भी और पूरा डिटेल्स में बात करेंगे। उससे पहले कि ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो और यूट्यूब मेरे चैनल meer vlogs को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुंचता रहे। चलिए वीडियो को यहाँ से करते हैं स्टार्ट। तो फाइनली मैं पहुंच चुका हूं Sanjay Khan के हाउस के सामने, यानी घर के उनके सामने। यहां से आप देख सकते हैं ये खूबसूरत सा जो कि बिल्डिंग आपको दिख रहा है, लगभग 5 से 7 फ्लोर का ये बिल्डिंग है, बहुत ही खूबसूरत है। इसमें Sanjay Khan अपने पूरे फैमिली के साथ रहते हैं, जो कि ये घर आपको जुहू में देखने को मिलेगा। और आपको पता ही कि जुहू कितना पॉश इलाका माना जाता है मुंबई का, और यहाँ पर बड़े बड़े सेलिब्रिटी रहते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं Sanjay Khan का house tour कराने वाला हूँ प्रॉपर एड्रेस के साथ। तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिए और Sanjay Khan के पूरा बायोग्राफी के ऊपर भी बात इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। और ये घर फिलहाल मैं अभी दिखा रहा हूँ, देखिए कितना खूबसूरत सा घर है। पूरा घर क्लियर नहीं दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पर बड़े बड़े पेड़ लगे हुए हैं, जिसके कारण पूरा फोटो और वीडियो क्लियर नहीं आ पाता है। फिर भी मैं कोशिश करता हूँ आपको अच्छे से दिखाने की। यहाँ देख सकते हैं कितना बड़ा बड़ा पेड़ लगा हुआ है। और ये देखिए ऊपर तक, ऊपर का ये पर्सन मैं दिखा रहा हूँ जो कि Sanjay Khan का पूरी की पूरी बिल्डिंग है Sanjay Khan का। बहुत से लोग और बहुत से एक्टर का जो कि फ्लोर में बिल्डिंग में फ्लैट वगैरह होता है, लेकिन ये पूरी की बिल्डिंग जो है Sanjay Khan जो कि अपने दशक के बहुत ही मशहूर अभिनेता थे और फिरोज खान जो कि बहुत ही मशहूर अभिनेता थे, उनके ये भाई Sanjay Khan है। तो अगर Sanjay Khan के रियल नेम की बात करते हैं, ये तो फिल्म इंडस्ट्री के अंदर Sanjay Khan के लोग नाम से लोग जानते हैं। अगर इनके रियल नेम की बात करते हैं तो इनका जो रियल नेम है अब्बास खान। और अगर इनके वाइफ की बात करते हैं तो इनके इन्होंने दो शादी की अपने लाइफ में। पहली शादी जो की थी जरीन कटरक के साथ जो कि 1966 में। उसके बाद से इन्होंने दूसरी शादी की जो कि बहुत ही मशहूर अभिनेत्री थी जो कि जीनत अमान जी के साथ 1978 में। मात्र ये शादी एक साल चली, उन्नीस सौ नवासी में भी इनके साथ मतलब डिवोर्स हो गया। और अगर इनके बच्चे की बात करते तो लगभग इनके पास 4 बच्चे हैं।
जो कि और इसके बाद इनके फादर की बात करते हैं, इनके फादर का जो नाम है सादिक अली खान टोनाली। उसके बाद मदर की बात करते हैं तो मदर का नाम है फातिमा खान। और ये फिल्म इंडस्ट्री के अंदर बहुत सारे रूपों में काम किया, जैसे प्रोड्यूसर के रूप में काम किया, डायरेक्टर के रूप में काम किया और बतौर एक्टर के रूप में इन्होंने भी काम किया। और डायरेक्ट बहुत ही मशहूर डायरेक्टर भी ये माने जाते थे अपने ज़माने के। और अगर इनके फिल्म करियर की बात करते हैं तो इन्होंने लगभग डेब्यू किया था, जो कि फिल्म में अपने काम की शुरुआत की थी दोस्ती फिल्म से, जो कि उन्नीस सौ चौंसठ में। और अगर इनके रिलीजन की बात करते तो वो इस्लाम धर्म को मानते हैं। और अगर इनके कुछ फिल्म की बात करते हैं तो बहुत सारी फिल्मों में काम किया। लगभग थोड़ी बहुत फिल्मों की अगर बात करते हैं तो जैसे इंतकाम उन्नीस सौ उनहत्तर में, कुर्बानी उन्नीस सौ अस्सी में, नागिन जो कि बहुत ही मशहूर फिल्म जो कि मानी जाती है उन्नीस सौ छिहत्तर में, बेटी फिल्म जो कि बहुत ही फेमस फिल्म है, बहुत ही अच्छी फिल्म ये भी है उन्नीस सौ उनहत्तर में, वफा उन्नीस सौ बहत्तर में, मेला उन्नीस सौ इकहत्तर में, धड़कन उन्नीस सौ बहत्तर में, उसके बाद से हकीकत उन्नीस सौ चौंसठ में इन्होंने काम किया था। बहुत सारी फिल्मों में इन्होंने काम किया और अच्छे अच्छे फिल्म दे चुके हैं। फिलहाल ये अभी फिल्मों से दूर रहते हैं। उसके बाद अगर इनके पास संपत्ति की बात करते हैं, इन्होंने इतने फिल्मों में काम किया और कितने संपत्ति बनाई, तो लगभग इनके पास चार सौ पंद्रह से बीस करोड़ की संपत्ति बताई जाती थी। ये काफ़ी अच्छा एक रकम होता है और इतने बड़े पौश इलाका में इतनी बड़ी बिल्डिंग खड़ी करना ये कोई बड़ी बात नहीं, कम बड़ी बात नहीं, बहुत बड़ी बात है। जैसे आप देख सकते हैं, ये संजय हाउस और संजय प्लाजा के नाम से यह हाउस का नाम है। अगर आप आना चाहते हैं तो इस हाउस को भी सर्च करके गूगल पर आ सकते हैं, जो कि देखिए संजय हाउस और संजय प्लाजा के नाम से। और ये खूबसूरत सा गेट जो कि यहाँ पर आपको वॉचमैन एनी टाइम देखने को मिल जाता है। और अंदर का मैं तो दिखा नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर देखिए आप कितना पेड़ पौधे, जिसके कारण से बहुत दिक्कत हो रही है वीडियो शूट करने में। और फिलहाल मैं बाहर से आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। बहुत ही खूबसूरत सा ये बिल्डिंग है जो कि सिल्वर बीच पे आपको ये देखने को मिल जाती है अगर आप आते हैं तो। तो जो कि बहुत ही मशहूर अभिनेता फिरोज़ खान के ये भाई संजय खान दोनों, और इसके भाई जो एक अकबर खान, जो कि फिरोज़ खान, अकबर खान, संजय खान, जो कि फिल्म इंडस्ट्री के अंदर बहुत ही मशहूर अभिनेता माने जाते थे। तो ये जगह पूरा मैंने डिटेल्स में आजू बाजू का लोकेशन भी दिखाया जो कि संजय खान के घर का, जो कि ये बाजू का भी।